वियतनाम में आपका स्वागत है, यह एक ऐसा देश है जिसका इतिहास अविश्वसनिया है, संस्कृती आकर्शक है और परिद्रश्य अद्भूत है आधिकारिक तोर पर वियतनाम समाजवादी गनराज्य के रूप में जाना जाने वाला ये देश दक्षन पूर्व एश्या में इंडोचीन प्रायदवीब के पूर्वी भाग में स्थित है लगभग 331,000 वर किलोमीटर के क्षित्रिय विस्तार के साथ वियतनाम कमबोडिया, लाउस और चीन की सीमा परस्थित है और इसकी जनसंख्या लगभग 100,000,000 है जो इसे दुनिया का पंद्रावा सबसे आधिक आबादी वाला देश बनाता है वियतनामी जनसंख्या मुख्यता है युवा है जिसकी औसत आयू लगभग 32 वर्ष है तथा इसमें 54 विभिन जातिय समोष शामिल है जिनमें से प्रत्येक की अपनी परंपराय, रीती, रिवाज और भाशाय है जातिय वियतनामी जिन्हें किन के नाम से जाना जाता है, कुल जनसंख्या का लगभग 85 प्रतिशत प्रतिनिधित्व करते हैं, जबकि अन्य समूव जैसे हमोंग, ताय और खमेर देश की सांस्कृतिक समरिद्धी में योगदान देते हैं वियतनाम की राजधानी हनोई, दुरलब, सुन्दर्ता और इतिहास का शहर है ग्यारवी शताबदी में स्थापित हनोई अपनी फ्रांसी सी उपनिवेशिक वास्तुकला के लिए जाना जाता है, जिसमें सुन्दर इमारते और पेडों से सची सरके हैं, जो जीवन्त बाजारों और व्यस्त सरकों के विप्रीथ है वानिक वियम जीर अपनी पवित्र तलवार की किवदंती के साथ, शहर के मुख्या आकर्शुनों में से एक है, जबकि होची मेनह मगबरा क्रांतिकारी नेता को श्रदानजली देने के लिए दुनिया भर से परेटकों को आकर्शित करता है होची मेनह सिटी, जिसे साइगॉन के नाम से भी जाना जाता है, वियतनाम का सबसे बड़ा शहर और वैश्विक आर्थिक और सास्कृतिक केंद है इस गतिशील महानगर में आधुनिक इमारतों के साथ बौध मंदिरों और आपनिवेशक युग के अवशेशों का एक आकर्शक मिश्रण देखने को मिलता है पुनर्मिलन पैलेस, युद्ध अवशेश संग्रहाले और बेंटन मार्केट कुछ ऐसे प्रतिश्टित स्थल है जो देश के इतिहास को दर्शाते है स्वतंत्रता और राष्ट्रिय संप्रभुता के लिए निरंतर संघर्ष से चेनित इतिहास वियतनाम का इतिहास हजारों साल पुराना है, जिसका इतिहास दूसरी शताबदी इसा पूर्व से मिलता है, जब देश पर विविन, सामराज्यों और राजवन्षों का प्रभुत्व था सदियों से वियतनाम को अनेक आक्रमनों और विदेशी कब्जों का सामना करना पड़ा है, जिनमें चीन से लेकर फ्रांसी सियों तक शामिल है, जिन्होंने 19 सवी सदी में देश को उपनिवेश बना लिया था वियतनाम की स्वतंतरता के लिए संघर्ष वियतनाम युद्ध के दोरान अपने चरम पर पहुँच गया, ये संघर्ष लगबग 3 दशकों तक चला और इसमें सोवियत संग द्वारा समर्थित उत्तरी वियतनाम का मुकाबला सयुप राज्य अमेरिका द्वारा समर्थित युद्ध की चुनोतियों और आघातों के बावजूद, वियतनामी लोगों ने अपने राष्ट के पुनर निर्मान में उल्लेखनिये लचीलापन और द्रिन संकल्प दिखाया है. खाल के दशकों में वियतनाम तीवर और द्योगिक विकास और वैश्विक अर्थ व्यवस्था में बढ़ते एक की करण के साथ एक उभरती हुई आर्थिक शक्ती के रूप में परिवर्तित हो गया है. आज वियतनाम की सडकों पर भूंते हुए स्थानिये लोगों के चेहरों पर मुस्कुराहट देखी जा सकती है, जो इस अविश्वस्निये राष्ट की विशेश्था, लचीलापन और प्रतिकूल परिस्थितियों पर विजे पाने की क्षमता को दर्शाती है. वे अपनी सांस्कृतिक जड़ों से गहरा जुडाव भी प्रदर्शित करते हैं तथा भोजन, संगीत और मार्शल आर्ट जैसी प्राचीन परंप्राओं को सनरक्षित रखते हैं. वोवी नाम और क्वेन जैसी विएतनामी मार्शल आर्ट का इतिहास सदियों पुराना है और ये राष्ट्रिये पहचान में गहराई से समाहित हैं. पीडियों से विक्सित ये युद्धर शैलिया, हाथ से हाथ की लड़ाई की तक्नीकों को मानसिक और आध्यात्मिक अनुशासन के दर्शन के साथ जोड़ती हैं. सभी आयूवर्ग के अभ्यासी अपने कौशल को निखारने तथा इस मार्शल विरासत को सनरक्षित करने के लिए अकादमियों और सार्वजनिक पाकों में एकत्रित होते हैं. मार्शल आठ के अलावा वियतनाम अपने शांदार पारंपरिक नृत्यों के लिए भी जाना जाता है. इन में से एक सबसे प्रसिद्ध नृत्य है सिंग नृत्य जिसमें कलाकार विस्तरित सिंग वेशभूशा पहन कर शक्ती, साहस और समरिद्धी का प्रतीक, घुमावदार और कलाबाजिया करते हैं. एक अन्य प्रतिष्टित मृत्य है चाता नृत्य जिसमें सुंदर नर्तक अपनी रंग विरंगी छत्रियों को भुमाते और उच्छालते हुए एक मंत्र मुब्धा कर देने वाली मृत्यकला का स्रिजन करते हैं वियतनामी संगीद भी देश की समरिद सांस्कृतिक विरासत का प्रतिबिम्भ है डैन बाओ, डैन ट्रान और डैन गुए जैसे वाद्य यंत्रों का प्रयोग शास्त्रिये और लोग संगीद प्रदर्शनों में किया जाता है जो वियतनाम के ग्रामीन परिद्रश्य और आध्यात्मिक्ता को प्रदर्शित करते हैं वियतनाम की सांस्कृतिक समरिद्धी पर चर्चा करते समय हम इसकी पहचान के एक अन्य मूलभूत पहलू कॉफी उत्पादन को नजरंदाज नहीं कर सकते जो देश की अर्थ्विवस्था के मुखिस तंभो में से एक बन गया है आज वियतनाम विश्व में कॉफी का दूसरा सबसे बड़ा उत्पादक और निव्यातक है जो केवल ब्राजील से आगे है ये प्रमुक स्थान कॉफी क्षेत्र में दशकों के निवेश और नवाचार का परिणाम है जिसने देश को इस बजार में एक प्रमुक वैश्विक खिलाडी के रूप में परिवर्तित कर दिया है वियतनाम की जलवायू और भोगोलिक परिस्थितिया इसकी उपजाव भूमी और आदर्श रूचाई विशेश रूप से कॉफी की खेती के लिए अनुकूल है मात्रा के अलावा वियतनाम अपनी कॉफी की विविद्धा के लिए भी प्रसिद्ध है चिकने और सुगंधित रोबस्ता से लेकर तीवर और मिट्टी की तरह महकने वाले अरेविका तक वियतनामी कॉफी बीन्स दुनिया भर के लोगों को आकरशित करते हैं स्वादों की यह विविद्धा देश की कॉफी संस्कृती की समृद्धी और जटिलता को दर्शाती है और अब वियतनाम के बारे में एक और रोचक तत्ते जिसके बारे में मुझे यकीन है कि आप नहीं जानते होंगे सयुक्त राज्य अमेरिका जैसे देशों के विप्रीद जहां शराब पीने की नियूनतम कानूनी आयू 21 वर्ष है वियतनाम में मादक पेपदार्थों की खरीद और उपभोग के लिए कोई नियूनतम कानूनी आयू नहीं है शराब के संबंध में आयू संबंधी प्रतिबंधों का नहोना कई आगंतुकों को आश्चरय चकित करता है जो विश्व के अन्य स्थानों पर कड़े नियमों के आदी है वियतनाम में आप किशोरों से लेकर बुजुर्गों तक सभी आयू वर्क के लोगों को रात के समय साइगॉन की वियस्ट सडकों पर एक ग्लास बियर का आनन लेते हुए देख सकते है अब अपनी आखे बंद करें और कल्पना करें कि आप रात में रंग बिरंगी रोश्नी और असन्खे खूबसूरत वियतनामी महिलाओं से भरी सडक पर चल रहे है निश्चिंद रहें, आपने जो कुछ अपने मन में सोचा है वो पुनरता वास्तविक है वियतनाम में, नाइट लाइफ सचमुच एक मनोरंजक और आकर्शक अनुभव है जैसे जैसे रात होती है, वियतनामी शहर उर्जा और आनंद के केंद्रों में तब्दील हो जाते है सडकों पर आप आनंद और मिलनसारिता के माहौल से घिरे रहेंगे, जहां सभी उम्र के लोग रात्री जीवन का आनंद लेने के लिए एकत्रित होंगे बार, क्लब और कैफे में तेज संगीत बज रहा है और वातावरन में जीवन बातचीत की ध्वनी गूंज रही है यहां आप प्रसिद स्थानिय बिया, बिया होया का आनंद ले सकते हैं, जो ठंडी और ताजगी देने वाली होती है, तथा आपके चारों और शेहरी जीवन की हल्चल को देख सकते हैं लेकिन वियतनाम में नाइट लाइफ बार और नाइट क्लबों से कहीं आगे तक पैली हुई है हनोई नाइट मार्केट की तरह रात्री बजार भी वास्तविक मनोरंजन स्थल बन जाते हैं हस्त शल्प, स्ट्रीट फूड और सास्कृतिक कारेक्रमों की बिखरी करने वाले रंग बिरंगे स्टॉल दोस्तों और परिवारों के समुहों को सार्वजनिक चौराहों पर निर्थ्य, गायन और मौज मस्ती के लिए एकत्र होते देखना कोई असामान्य बात नहीं है वियतनामी भोजन अपनी ताजगी, स्वाद के संतुलन तथा जड़ी बूटियों और मसालों के भर पूर ओक्यों के लिए विश्व स्तर पर प्रसिद्ध है पूरे देश में आप ऐसे वियंजनों का स्वाद चक सकेंगे जो स्थानिय भोजन, चावल, सबजिया, समुद्री भोजन और मास के मूल तत्वों का सामंजस्य पूर्ण मिश्रन है सबसे प्रसिद्ध वियंजनों में से एक है फो, जो मास, ताजी, जड़ी, बूटियों और स्वादिश्ट सॉस के साथ चावल का नूडल सूप है इस वियंजन का आनंद दिन के हर समय लिया जाता है, नाष्टे से लेकर शाम के भोजन तक एक अन्य विशिष्ट वियंजन है बानमी, जो मास, सब्जियों और मसालेदार मसालों से भरी पकी हुई ब्रैट से बना सैंड्विच है लेकिन वियतनामी भोजन इन क्लासिक वियंजनों से कहीं आगे तक जाता है आपको चावल नूडल्स, फ्रिल्ड मीट और सब्जियों के साथ बंच्चा जैसे वियंजन भी मिलेंगे गोई कॉन, ताजा और कुर्कुरा स्प्रिंग रोल और काकोटो, कारमेल सॉस में पकाया जाने वाला मचली का वियंजन वियतनामी भोजन को इतना विशेश बनाने वाला तत्व है स्वाद, बनावट और सुगंध का उत्तम सयोजन वियतनामी लोग विभिन प्रकार की जड़ी पूटियों का उप्योग करते हैं, जैसे की धनिया, पुदीना और तुलसी, साथ ही अधरक, काली मिर्च और काफिर नीमबू जैसे मसालों का भी उप्योग करते हैं वियतनाम की नाइक लाइफ का आनंद लेने और इस अनूठे वियनजन का आनंद लेने से, आपको इस आकरशक देश की संस्कृती और सार के साथ और भी अधिक गहराई से जुड़ने का अफसर मिलेगा वियतनाम आने वालों को आकरशित करने वाला एक अन्य पहलू वहाँ पहले लुभावने परिद्रश्य और मंदिर है उत्तर से दक्षिन तक वियतनाम आश्चरी जनक प्राकृतिक विरोधाभासों की भूमी है आप भव्यवन आच्छादित परवत श्रिंखलाओं की प्रशंसा कर सकते हैं जैसे कि होंग लिन परवत माला जिसका सबसे उचा शिखर माउंट फान से पान है या फिर आप लान की आश्चरी जनक खाडियों में खो सकते हैं जहां फिरोजा जल से निकलते सैकरों चूना पत्थर के द्वीप है प्राकृतिक परिद्रश्य के अलावा वियतनाम समरिधा वास्तुशल्ब और धार्मिक विरासत का भी घर है बौध मंदिर जैसे हनोई में साहित्य का मंदिर और दानांग में लिन ओंग मंदिर ऐसी सुन्दर्ता और आध्यात्मिक्ता प्रदर्शित करते हैं जो आगंतुकों की कल्पना को मोहित कर लेते हैं ये पवित्र स्थलना केवल वियतनाम की प्राचीन परंपरा को सनरक्षित करते हैं बलकि वियतनामी लोगों के अपनी सांस्कृतिक और आध्यात्मिक जड़ों के साथ गहरे संबंध को समझने का अनूठा आफसर भी प्रदान करते हैं। और आध्यात्मिकता की बात करें तो वियतनामी लोगों की धार्मिक परंपराएं विविद्ध हैं। यदेपी बौध धर्म के अनुयाई यहां की जनसंख्या के लगभग 75 प्रतिशत हैं तथा पी अन्य मानेताएं भी महत्वपूर्ण हैं। लगभग 7 प्रतिशत वियतनामी ताववाद और कन्फ्यूशिवाद का पालन करते हैं, जो संस्कृती और सामाजिक संबंधों को महत्वपूर्ण रूप से प्रभावित करते हैं। कैथलिक धर्म, जो की 7 प्रतिशत जनसंख्या में मौजूद है, फ्रांसीसी ओपनेवेश्वाद की विरासत है, जिसमें साइगॉन कैथेडरल जैसे एतिहासिक स्थल शामिल है। देश में अन्य धर्मों के एलपसंख्यक भी रहते हैं, जैसे ताओदाई, जो एक समन्मित धर्म है जिसमें बौध धर्म, ताओवाद, कन्फ्यूशीवाद और कैथलिक धर्म के तत्वर सम्मिलित है। ये धार्मिक विविद्ता सांस्कृतिक सम्रिध्धी और सहिशनुता को दर्शाती है जो वियतनामी समाज की विशेष्टा है। वियतनाम में रहने की लागत एक और पहलू है जो इस देश में कई परेटकों को आश्चरे चकित और आकर्शित करती है। दक्षन पूर्व एशिया के अन्य देशों की तुलना में वियतनाम अपने पैसे के लिए उतक्रिष्ट मूल्य प्रदान करने के लिए जाना जाता है, जिससे यात्रियों को अपने अनुभव का अधिक्तम लाब उठाने का अफसर मिलता है। किराए की बात करें तो हनोई और होची मिनह सिटी जैसे केंद्रिये शहरों में कीमते कई अन्य स्थानों की तुलना में काफी सस्ती है। उदाहरन के लिए हनोई के केंद्र में एक बेडरूम वाले अपार्टमेंट की लागत लगभग 300-500 डॉलर प्रती माह हो सकती है। होची मिनह सिटी में इसी प्रकार का आवास 400-600 डॉलर में मिल सकता है। जब किराने का सामान और भोजन संबंदी खर्च की बात आती है, तो वियतनाम अपनी सामर्थे के लिए भी जाना जाता है। आप स्थानियर इस तरह में प्रती व्यक्ती मात्र 3-5 डॉलर के खर्च पर स्वादिश्ट भोजन का आनंद ले सकते हैं। यहां तक कि उच्छस्तरिय प्रतिश्ठानों में भी आप पूरे भोजन के लिए 15 डॉलर से अधिक खर्च नहीं करेंगे। और बजार में खरीदारी के लिए आपको प्फल, सबजिया और अन्य बुनियादी वस्तोय बहुत सस्ती कीमतों पर मिल जाएंगी। यह वित्तिय सुलबता सास्प्रितिक गतिविद्यों, अवकाश गतिविद्यों और परिवहन जैसे अन्य खर्चों तक भी फैली हुई है। और यह वियतनाम के बारे में चर्चा करने के लिए एक दिल्चस्प भिशे है। यहां यातायात अक्सर अव्यवस्तित रहता है। वियतनामी लोगों ने यातायात के दोरान एक प्रकार का समन्मित मृत्य विक्सित कर लिया है। जिसमें वे एक दूसरे की गतिविद्यों का पूर्वानुमान लगाते हैं और चपलता के साथ अपना काम करते हैं। इस अफ्रा तफ्री के बीच भी गंभीर दुरघटनाय दुरलब हैं क्योंकि यातायात में सभी भागीदार एक सुर में प्रतीत होते हैं। इसके अलावा वियतनाम में सार्वजनिक परिवहन भी अपनी सुगंता के लिए जाना जाता है। बसे, रेलगाडिया और सब्वे एक व्यापक नेटवर्क और बहुत कम किराया प्रदान करते हैं, जिससे स्थानिय निवासियों और आगंतुकों को शहरों में आसानी से यात्रा करने की सुविधा मिलती है। अब वियतनामी महिलाओं की बात करें तो उनकी सुन्दर्ता और शान से प्रभावित हुए बिना रहना असंभव है। इन महिलाओं के चहरे की नाजुब बनावट और प्राकृतिक सुन्दर्ता सच्मुच मन मोह लेती है। अपनी चिकनी त्वचा और काले बालों के साथ वियतनामी महिलाओं आकर शक्स्त्रीत्व प्रदर्शित करती है। उनकी उज्वल अभिव्यन जक आखें उनकी संस्कृति की गहराई और उनकी परंप्राओं की सम्रिद्धी को प्रतिभिंबित करती प्रतीत होती है। उनमें से कई लोग पारंपरिक पोशाक पहनते हैं जैसे की योडाई जो एक लंबी बहने वाली पोशाक है जो उनके नाजुक स्वरूप को निखारती है। लेकिन वियतनामी महिलाओं की सुंदर्टा शारीरिक सुंदर्टा से कहीं आगे तक जाती है। वे अपने चरित्र की मजबूती, द्रिन संकल तथा कार्यबल में बढ़ती उपस्थिती के साथ घरेलू जिम्मेदारियों के बीच संतुलन बनाने की क्षमता के लिए जाने जाते हैं। ये महिलाओं युद्ध और प्रतिकुल परिस्थितियों का सामना करने वाली पीडियों से विरासत में मिली उल्लेखनी ये लचीलापन का प्रदर्शन करती हैं। वे शारीरिक श्रम और ग्रामीन क्षेत्रों से लेकर कमपनियों और संस्थाओं में नेत्रित्वकारी पदों तक अनेक प्रकार की गतिविद्या करने में सक्षम हैं। जब आप वियतनाम की सडकों और गावों में घूमेंगे तो आपको खेतों में मेहनत से काम करती, चावल और अन्य फसले उगाती महिलाएं मिलेंगी। वे भारी टोक्वियां उठाते हैं, चप्पू वाली नावें चलाते हैं, तथा प्रशन सनिये उर्जा और समर्पन के साथ अपने परिवारों की देखभाल करते हैं। सुन्दर्ता, शक्ती और ड्रिल संकल्प का ये सयोजन वियतनामी महिलाओं को प्रेरणा का सच्चा प्रतीक बनाता है। वे वियतनामी लोगों की लचीलापन और बहुमुखी प्रतिभा का प्रतिनिधित्व करते हैं, रूरिवादिता को चुनौती देते हैं और तेजी से समतावादी समाज में अपना स्थान बनाते हैं। मुझे आशा है कि आपको वियतनाम की यह यात्रा अच्छी लगी होगी। ख्रिपया लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अभी आपकी स्क्रीन पर दिखाई दे रहे किसी एक वीडियो पर क्लिक करें। मुझे यकीन है कि आप सामगरी का आनंद लेंगे। अगले वीडियो में मिलते हैं।